प्यारे बच्चों, जय हिंद। सातवीं कक्षा में कार्यपत्रक पाँच में हिंदी विषय में आज हम पढ़ेंगे दादी माँ। इस पाठ से कुछ याद आया? इससे पहले भी हम दादी माँ पाठ का एक गद्यांश पढ़ चुके हैं, जिसमें हमने देखा कि लेखक अपनी दादी माँ को बहुत याद करता है। लेखक अब बहुत बड़ा हो चुका है, गाँव में उसकी दादी माँ है और वो शहर में नौकरी करता है। ऐसे में गाँव से आया हुआ एक पत्र कि दादी माँ नहीं रही, ये सुनकर वो बड़ा दुखी है और अपनी दादी माँ को याद कर रहा है। अपनी दादी माँ को याद करते हुए उसने पिछली बार कहा था कि मुझे क्वार के महीने में बारिश के पानी में नहाने से जब बुखार हो जाया करता था तो कैसे मेरी दादी माँ मेरी देखभाल किया करती थी। इसी पाठ को आगे बढ़ाते हुए हम अगला गद्यांश पढ़ेंगे उचित विराम चिन्हों के साथ। यदि उचित विराम चिन्हों के साथ पढ़ा जाए, उचित लय के साथ पढ़ा जाए, कहाँ पर कितना रुकना है इसका ध्यान दिया जाए, तो बच्चों आपको इस गद्यांश को दोबारा पढ़ने की आवश्यकता ही नहीं होगी, ये आपको पहली बार में ही समझ आएगी। अब देखिए इसे कैसे पढ़ते हैं। दादी माँ को गाँव की पचासों किस्म की दवाओं के नाम याद थे। गाँव में कोई बीमार होता उसके पास पहुँचती और वहाँ भी वही काम। वही काम कैसे? जैसे अपने घर में होता था, जैसे मेरा ध्यान रखती थी, दादी माँ सबका ध्यान रखती थी। हाथ छूना, माथा छूना, पेट छूना, फिर भूत से लेकर मलेरिया, सरसाम, निमोनिया तक का अनुमान विश्वास के साथ सुनाती। महामारी के दिनों में रोज सवेरे उठकर स्नान के बाद लौंग और गुड़ मिश्रित जलधार, गुग्गल और धूप। सफाई तो कोई उनसे सीख ले। दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वे जैसे पागल हो जाती। यहाँ पागल हो जाती का अर्थ ये है कि उन्हें बहुत क्रोध आता, बहुत ध्यान रखती थी वो साफ सफाई का। महामारी के दिनों में रोज सवेरे सवेरे उठकर कैसे स्नान करना चाहिए, लौंग, गुड़ मिश्रित जलधार, गुग्गल धूप, घर में कैसे धूप जलानी चाहिए, साफ सफाई कैसे करनी चाहिए, इसका बहुत ध्यान रखती थी वो। महामारी यानी कोई ऐसी बीमारी जो फैलती है और एक बहुत विशाल जनसमूह के बीच में फैल जाती है, ऐसी फैलने वाली बीमारी को कहते हैं महामारी। क्या आजकल भी कोई ऐसी महामारी फैली हुई है? जी हाँ, कोरोना। कोरोना एक ऐसी बीमारी है जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में बड़ी आसानी से फैल रही है और इससे केवल हम ही नहीं, केवल भारत में ही नहीं, देश विदेश में सब जगह लोग इससे पीड़ित हैं और पूरी धरती को ही इसने अपने में दुखी किया हुआ है, समाया हुआ है और कुछ पता नहीं चलता कि ये बीमारी कब कहाँ से किसको हो जाएगी। हम लोग देख रहे हैं इस महामारी से बचने के लिए हम इतने महीने से अपने घर में बैठे पड़ रहे हैं। इसीलिए तो तो महामारी के दिनों में हम खास ध्यान रखते हैं, जैसे आजकल हम अपना खास ध्यान रख रहे हैं ना। तो देखिए, दादी माँ कितना ध्यान रखती थी साफ़ सफ़ाई का, यदि कोई महामारी होती तो। अब लेखक याद करता है, बुखार तो मुझे अब भी आता है, नौकर पानी दे जाता है, मिस महाराज अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबूदाना। डॉक्टर साहब आकर नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर के तीखेपन के डर से बुखार भाग भी जाता है। पर न जाने क्यों ऐसे बुखार को बुलाने का जी नहीं होता। तो लेखक कह रहा है कि उसे अपनी दादी माँ बहुत याद आती है जब वो बीमार होता है। उसे याद आता है कि दादी माँ कैसे उसकी देखभाल करती थी और सिर्फ़ उसी की नहीं, पूरे गाँव में कहीं भी यदि कोई बीमार होता तो सबके घर में जाती थी, उनके साफ़ सफ़ाई का ध्यान करने के लिए उन्हें बताती थी, उनके माथा पेट छू कर देखती थी बुखार तो नहीं है, अपने अनुमान से बीमारी भी बताती थी, दवाइयाँ भी बताती थी, जड़ी बूटियाँ भी बताती थी। और अगर कहीं महामारी फैल जाए, कोई ऐसी बीमारी फैल जाए जो घर घर में लोग बीमार पड़े हों, तब उस समय दादी माँ साफ़ सफ़ाई का विशेष ध्यान रखती थी। और यदि कोई घर में साफ़ सफ़ाई में जरा भी कमी कर दे तो बहुत ही क्रोधित हो जाती थी। अब वो आज की बात को याद करते हुए कहता है कि बुखार तो मुझे अब भी आता है, लेकिन दादी माँ की तरह कोई नहीं होता जो मेरा माथा छूकर देखे, जो मेरे पास बैठा रहे, मुझे खिचड़ी खिलाए बैठकर और मेरे को समय समय पर दवाई दे, ऐसा कोई भी नहीं होता। अब तो यहाँ पर नौकर है, आता है, पानी दे के चला जाता है। मेस में जहाँ सबके लिए खाना बनता है, वहाँ के महाराज यानी जो खाना बनाते हैं, अपने मन से पकाकर खिचड़ी या साबू दे जाते हैं। डॉक्टर साहब आकर मेरे नाड़ी देख जाते हैं और कुनैन मिक्सचर जैसे तीखे दवाइयाँ दे जाते हैं तो अब तो बुखार को भी बुलाने का जी नहीं करता। यूँ तो बच्चों, बीमारी को कोई बुलाता नहीं, लेकिन लेखक ने कहा कि उसे बहुत अच्छा लगता था ऐसा हल्का हल्का बुखार बचपन में, क्योंकि तब उसके पास दादी माँ हुआ करती थी उस बुखार से निपटने के लिए। तो कैसा लगा आपको ये गद्यांश? दादी माँ की हमने एक और क्वालिटी यानी एक और गुण देखा कि दादी माँ केवल अपने घर के लोगों का ही ध्यान नहीं रखती थी, बल्कि आस पड़ोस गाँव में सभी के साथ एक जैसा व्यवहार करती थी, सभी की परवाह करती थी। ऐसे कई लोग हमें अपने चारों ओर देखने के लिए आज भी मिल जाते हैं। अब इस गद्यांश पर आधारित कुछ प्रश्न देखते हैं। गाँव में कोई बीमार होता तो उसके पास पहुंचकर दादी माँ क्या करती थी? प्रश्न नंबर दो, महामारी के दिनों में दादी माँ क्या किया करती थी? प्रश्न तीन, लेखक को अब बुखार आता है तो नौकर और महाराज उनके लिए क्या क्या करते हैं?
अब चौथा प्रश्न देखिए। इस पूरे वाक्य में कोई शब्द ऐसा भी देख रहे हैं आप, कोई वाक्य ऐसे देख रहे हैं आप जिसके नीचे एक लाइन लगी हुई है ना? देखिए, दवा में देर होती, मिश्री या शहद खत्म हो जाता, चादर या गिलाफ नहीं बदले जाते तो वे जैसे पागल हो जाती। अभी अभी मैंने आपको बताया था, वे जैसे पागल हो जाती का क्या अर्थ है यहाँ? तो आपने बताना है ये किसके लिए प्रयोग किया गया है और वो ऐसा क्यों करती थी? प्रश्न नंबर पाँच, इस समय कौन सी महामारी चल रही है और उससे बचने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? तो प्यारे बच्चों, गद्यांश भी आपको समझ में आ गया होगा और प्रश्न उत्तर से भी आपने समझ लिया होगा कि अनुमान से इनके हमें क्या उत्तर लिखने हैं। इनके सभी उत्तर आपको गद्यांश में भी मिल जाएँगे और जो मैंने कहा है उसे यदि ध्यान से सुनेंगे तो उसमें भी मिल जाएँगे। तो जल्दी से अपना काम खत्म करके Meenakshi मैडम को जल्दी से पहुंचा दीजिए ताकि मैं उसे समय पर चेक भी कर दूं। कुछ बच्चे आजकल काम समय पर नहीं भेज रहे हैं। जब वो बहुत सारा काम एक साथ इकट्ठा करके भेजते हैं तो मैं तो उसे चेक कर दूंगी, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि तीन पाठ पहले जो पाठ पढ़ा था उसमें जो मेरी गलतियां मैडम ने निकाली हैं इसके बारे में कब पूछोगे आप, कैसे पता चलेगा ये कौन सी गलती थी, है ना? तो साथ के साथ में आप लोगों ने काम करके देना है। ठीक है बेटा, thank you.